हेलो फ्रेंड्स, मैं CA Purushottam Agarwal, costing subject का faculty, CA inter, CA final, CMA inter और सीएमए फाइनल। ये एक यूट्यूब वीडियो सीरीज है CA INTER के स्टूडेंट्स के लिए और सब्जेक्ट है आपका कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग। इस यूट्यूब वीडियो सीरीज के अंदर हम नवंबर 19 में आए हुए क्वेश्चन पेपर को डिटेल में डिस्कस करेंगे, questions as well as solution. इसके अंदर आपके एक एक घंटे के लेक्चर डेली बेसिस पर यूट्यूब में डलेंगे। तो आपको करना क्या है, आपको बस अपना एक घंटा निकालना है और उस एक घंटे के अंदर इन वीडियोस को जस्ट देखना है। इसको देखने मात्र से आपको ये पता पड़ जाएगा कि एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पेपर कैसे पढ़ना होता है, कैसे टाइम मैनेज करना होता है, कैसे आंसर लिखना होता है और कैसे हम पता लगाएं कि कौन से क्वेश्चन को पहले करना है, कौन से क्वेश्चन को बाद में करना है। और इसके अलावा बहुत सारी बातें आपको पता पड़ेंगी जिससे आपको एग्जाम में क्वेश्चन पेपर सॉल्व करते वक्त फायदा होगा। तो आपको जो पीडीएफ फाइल दिख रही है ये नवंबर 19 का क्वेश्चन पेपर है। नवंबर 19 में ये क्वेश्चन पेपर एग्जाम के अंदर आया था। आपको बता दूं कि कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग के पेपर में छह क्वेश्चन आते हैं, क्वेश्चन नंबर वन से लेकर क्वेश्चन नंबर छह तक। क्वेश्चन नंबर वन तो कंपलसरी होता है और बाकी पांच क्वेश्चंस में से कोई चार क्वेश्चन करने होते हैं। तो कुल मिलाकर बात यह है, क्वेश्चन नंबर वन कंपलसरी है, बाकी पांच में से चार करने हैं, यानी उन पांच में से कोई एक आपको छोड़ देना है, आपको कोई चार करने हैं। एक क्वेश्चन बीस नंबर का होता है और एक क्वेश्चन में मल्टीपल पार्ट्स होते हैं, कई बार चार होते हैं एबीसीडी, यानी पांच नंबर पांच नंबर पांच नंबर पांच नंबर, या फिर ए बी दस दस नंबर, या फिर ए बी सी तो पांच पांच दस। तो डिपेंडिंग अपॉन कि एक क्वेश्चन के अंदर कितने पार्ट हैं, मल्टीपल क्वेश्चंस एक पार्ट में पूछे जाते हैं। अब इसमें होता क्या है कि जो नॉर्मली मार्क्स का क्वेश्चन होता है वो पांच नंबर का होता है या दस नंबर का होता है, या तो पांच नंबर का होगा या फिर दस नंबर का होगा। एग्जाम में तीन घंटे में आपको सौ नंबर का पेपर करना है। तीन घंटे का मतलब कितना हो गया, एक सौ अस्सी मिनट। एक सौ अस्सी मिनट में सौ नंबर का पेपर करना है, यानी एक नंबर के पेपर को करने के लिए आईसीएआई आपको 1.80 मिनट देता है। इससे क्या बात समझ में आ गई, अगर क्वेश्चन पांच नंबर का है तो आपको नौ मिनट मिले हैं सॉल्व करने के लिए, क्वेश्चन दस नंबर का है तो आपको अठारह मिनट मिले हैं उस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। तो एग्जाम में कभी कोई क्वेश्चन ऐसा आ जाए जिसको देखकर आपके मन में डाउट हो रहा हो कि यार ये क्वेश्चन होगा कि नहीं होगा, होगा कि नहीं होगा, लेकिन आप ट्राई भी करना चाहते हो, तो यहां पर एक बात तो ध्यान रखिएगा कि इस प्रकार के क्वेश्चन को आखिरी में करना है। सबसे पहले उन क्वेश्चन को करना है जिस पर आप कॉन्फिडेंट हैं। इस क्वेश्चन को आखिरी में करना है और आखिरी में करने के साथ समय सीमा में करना है। अगर दस नंबर का क्वेश्चन है, आप ट्राई करना चाहते हैं, आप <coughs> क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे, इस बात को लेकर कंफर्म नहीं है, तो दस नंबर के इस क्वेश्चन को करने के लिए आपको अट्ठारह मिनट से ऊपर डिवोट नहीं करने हैं। अब ये अठारह मिनट एग्जैक्ट नहीं होने चाहिए, मतलब ऐसा नहीं कि आप वॉच देखते रहें बार बार। एक मोटा मोटा आइडिया लगा लीजिए कि पंद्रह से बीस मिनट के बीच में अगर उस समय में ये क्वेश्चन हो जाता है अच्छी बात है, और अगर नहीं होता तो क्वेश्चन को छोड़ दो, अगले क्वेश्चन पर चले जाओ। तो यह है टाइम को मैनेज करने का तरीका।
<coughs> तो बहुत सारी बातें आपको सीखने को मिलेंगी। सबसे पहले पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर वन। अच्छा, एक और मिथ है, क्वेश्चन नंबर वन होता है कंपलसरी। तो कुछ स्टूडेंट को ऐसा लगता है कि क्वेश्चन नंबर वन उन्होंने अगर छोड़ दिया तो फेल हो जाएंगे, क्योंकि आईसीएआई ने बोला था क्वेश्चन नंबर वन कंपलसरी है, यानी इसे करना ही करना है। तो ये एक मिथ है, ऐसा नहीं है, ये एक गलत विचार है, ऐसा नहीं होता। क्वेश्चन नंबर वन कंपलसरी है, इसका मतलब है क्वेश्चन नंबर वन के बदले कोई और क्वेश्चन आप नहीं कर सकते, ये क्वेश्चन की कोई चॉइस क्वेश्चन अवेलेबल नहीं है, जबकि बाकी बचे पांच क्वेश्चन में से कोई चार क्वेश्चन करने हैं, तो कोई भी एक क्वेश्चन आप छोड़ सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन कंपलसरी है, बाकी चार क्वेश्चन कर भी दिए तो क्या, क्वेश्चन नंबर वन नहीं करा तो फेल हो जाएंगे, ये एक मिथ है, ये एक गलत धारणा है। क्वेश्चन नंबर वन कंपलसरी है, इसका मतलब है इस क्वेश्चन में किसी और चॉइस क्वेश्चन की नहीं है, कोई और चॉइस आपको एज ए क्वेश्चन नहीं दी गई। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर वन की। नवंबर नाइनटीन में जो क्वेश्चन नंबर वन आया उसके अंदर चार पार्ट में क्वेश्चन पूछा गया, ए बी सी डी, और हर पार्ट पांच नंबर का था। अच्छा, एग्जाम में पांच नंबर का क्वेश्चन आएगा और दस नंबर का क्वेश्चन आएगा। आपको कोशिश करनी चाहिए कि आप अधिकतर पांच नंबर वाले क्वेश्चन को पहले अटेम्प्ट करें। क्यों? पांच नंबर वाले इन क्वेश्चन को करने में समय थोड़ा सा कम लगता है, और एग्जाम के अंदर अगर पॉसिबल हो तो थ्योरी वाला क्वेश्चन पहले कर लें। क्यों? बीस नंबर की थ्योरी आईसीएआई पूछता ही पूछता है। अब बीस नंबर की थ्योरी करने के लिए आपको मिलते हैं छत्तीस मिनट, एक नंबर के वन पॉइंट एट मिनट, तो बीस नंबर के छत्तीस मिनट, यानी कि मोटा मोटा पैंतीस छत्तीस मिनट मिल गए आपको। लेकिन अगर थ्योरी पर आपने कमांड बनाई हुई है, आपने थ्योरी के क्वेश्चंस को पहले से पढ़ा हुआ है, तो आपको उन थ्योरी के क्वेश्चन का रिप्लाई लिखने में पैंतीस मिनट छत्तीस मिनट नहीं लगने वाले। बीस से पच्चीस मिनट के अंदर आप आसानी से उसका आंसर लिख दोगे, यानी आपने पहले ही क्वेश्चन के अंदर एग्जाम में दस मिनट अपने बचा लिए। उसके बाद आपको करना चाहिए वो क्वेश्चन जहां पर सब पार्ट्स ज्यादा हैं, यानी पांच पांच नंबर के क्वेश्चन पूछे गए हैं, चार चार नंबर के क्वेश्चन पूछे गए हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि छोटे छोटे क्वेश्चन को करने में समय कम लगता है, और समय कम लगने पर छोटे क्वेश्चन जब हो जाते हैं ना, तो आपका एक कॉन्फिडेंस बूस्ट हो जाता है, एक मन में घबराहट होती है ना जो, वो खत्म हो जाती है। तो शुरुआत में अगर आपने बीस नंबर की थ्योरी कर ली और बीस नंबर को ऐसा क्वेश्चन कर लीजिए बहुत छोटे छोटे पार्ट्स में है, तो आपने चालीस नंबर अपने कंफर्म कर लिए, चालीस नंबर आपने अपने पक्के कर लिए। एक बार चालीस नंबर जब आप पक्के कर लेते हो ना, तो उसके बाद जो कॉन्फिडेंस आपके मन में आता है तो वो एक अलग कॉन्फिडेंस होता है, आपको डर कम लगेगा और आप कॉन्फिडेंटली आगे क्वेश्चन को कर पाएंगे। जल्दबाजी नहीं होगी आपके पास, आप आराम से सोच समझकर तय सीमा के अंदर क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो ये कुछ।